ओम स्री गणईशे आई नमादो उस्तो ओम गणपती स्वामधान यूट्यूब चैनल में आपका हरतिक स्वागत है दोस्तो हम आज बात करने वाले हैं 18 जून सुक्रवार आज के करकरासी के दैनिक रासी फल के बारे में कि आज के दिन इनको किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से इनको साफधान रहना होगा और साथ ही इनका बिजनेश और वेफसाय कैसा रहेगा कैरियर कैसा रहेगा घर परिवार कैसा रहेगा और इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी और साथ ही स्वास्त की महत्पून जानकारी भी हम आपको देंगे और आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बनाने के लिए एक उपाय भी बताएंगे दोस्तो वीडियो आगे सो रूपने से पहले मेरी अपलोगोस रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्क्राइब करें और साथ में नोटिफिसिंगी बेल को भी दबाएं जिससे आप तक समय समय पर नई नई महत्पून वीडियो पहुंच सके तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा आपकी रासी वालों का आज का दिन पहले बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या पॉजिटिव रहने बाला है आज आप विपरिस्ट परिष्थितियों में भी सफलता पूर्वक सही निर्णे ले पाएंगे आपके दुआरा ली गए निर्णों से आपको कोई बड़ा आर्तिक लाव मिलेगा समाज में सिर्ष लोगों तता सिर्ष अधिकारियों से संबंद अच्छे रहेंगे विश्षाई में आर्तिक लाव और तरिक्की के योग रहेंगे भाई बेहनों से आर्तिक से योग प्राप्त होगा नोकरी में परिवर्तन और प्रिमोशन के लिए ये समय अच्छा रहेगा धर्म एम अध्यात्म के छेतर में आपकी रुजी बढ़ीगी जियां दोस्तों कोई महेंगी वस्तू खरीदने के योग बन रहे हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव रहेगा कोई मकान दुकान या प्रोपर्टी की खरीद फरोक्त में सावधानी परते हैं जरूरी दस्तावी जोकी फून जारगानी कर लें अन्यत्य आपके साथ दोका भी हो सकता है आज वान थोड़ी सावधानी से चलाएं सावधानी परते हैं आज आपका विर्षाय और केरियर कैसा रहेगा आज का दिन आजी विका के लिए बहुती सुबकारक रहने वाला है आज संपत्ती के विस्तार के योग बन रहे हैं और आपके आर्थिक विकास में विरद्धी होगी यात्रा द्वारा कोई बड़ी सफलता के योग रहेंगे यात्रा से लाब राप्त होगा आज चल अचल संपत्ती से लाब के योग बन रहे हैं दिया हुआ फसा हुआ दिन आपको आज वापिस मिल सकता है केरियर परिवर्तन के लिए यह समय महत्पूर्ण रहने वाला है आज कारिये छेत्र में सरकारी कामकाज समय से पूरे होंगे नौकरी पेसा जातकों को अपने केरियर में थोड़ी मेहनत की अवसेक्ता होगी अगर आप दो कदमागी बढ़ाते हों निश्चित रूप से सफलता आपको प्राप्त होगी जियां दोस्तो विद्यार्तियों को भी इस समय अवसेक्ष सफलता प्राप्त होगी आपका घर परिवार कैसा रहेगा? आज आपको समाज में अपनी योगता के अनुसार मान सम्मान प्राप्त होगा और आपकी पद प्रितिष्टा में व्रद्य होगी आज आप दूसरों की भलाई और सेवा के कारिये करेंगे संतान पक्ष से सुक प्राप्थ होगा ससुराल पक्ष से कोई लाम मिल सकता जियां दोस्तो यातरा से सफलता प्राप्थ होगी लाप प्राप्थ होगा माता-पिता का सुवास्त उत्तम रहेगा भाई-बेहनों के रिष्टे और अधिक मजबूत हो जाएंगे धार्मिक कारियों के पाथन पाथन में आपकी रूची बढ़ेगी और धार्मिक कारियों में इस सबी आज़ाप लेते हों नजराएंगे समा सेवा के कारियों से आपको मान सम्मान बढ़ेगा पत्रितिष्टा बढ़ेगी आपकी लवलाइब कैसी रहने वाली है विवाई की जीवन में काफी प्रेम फूर महुल रहेगा विवाई की जीवन में काफी समझे से देखने को मिलेगा जीवन साथ ही का स्वास्त उत्तम रहेगा ऐसे रिष्टे जो अलग से हैं उनमें आज कोई लाब हो सकता है प्रेम समं में नहीं ये थोड़ा सियम रखें थोड़ा इंच्यार करें आपका स्वास्त कैसे रहेगा अच्छ स्वास्त संभन्दित सम्सायं जैसे कंदेमिदर सर्दर्द बदंदर्द से परिशानी हो सकती है आप इन समस्चाओं से दूर रहने के लिए नियमित योग करें प्रणायम करें और स्वस्त रहें दोस्तो आज आप ये उपाई अवस्ते करें मालक्ष्मी को सिंदूर अर्पित करें और मिस्री का भोग लगाएं और साथ में 108 बार इस मंत्र का चाप करें ओम स्री लक्ष्मी नमा ओम स्री लक्ष्मी नमा दोस्तो ऐसा करने मातर से मालक्ष्मी अवस्ते प्रसन होंगी दोस्तो आपको मालक्ष्मी का सिर्वात प्राप्त हो कमेंट में जैलक्ष्मी अवस्ते लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सुबो और मंगल में हो